Welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे, जिसमें हम बात करेंगे। आपके बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि हमारा जो बेसिकली चैनल है T G T P G T NET J R F के लिए कि सर यूपी में जो T G T P G T का विज्ञापन आया था लगभग अड़तालीस सौ पदों पे, तो उसका एग्ज़ाम जो है कब तक होने वाले हैं? क्योंकि जो इसके प्रोबेबली जब इसका नोटिफिकेशन निकाला गया था तो अक्टूबर में बताया गया, कुछ लोग कहे कि नवंबर में एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि जैसा कि चयन बोर्ड से सूचनाएँ मिल रही हैं कि जैसे चयन बोर्ड शाम को हम लोग गए थे उसको लेकर अपडेट आई है कि UP_TGT_PGT के एग्ज़ाम कब होंगे, एग्ज़ाम डेट क्या है। कि बहुत से मतलब जो है चैनल्स बता रहे हैं कि दिसंबर में हो जाएंगे, जनवरी में आ जाएंगे, फरवरी, तो क्या प्रोबेबली चांसेस है कि जैन में होंगे, फेब में होंगे, मार्च में होंगे। हम पूरी इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पर बात करेंगे UP_TGT_PGT की एग्ज़ाम की, कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड आखिर में क्या चाहता है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक चीज़ न्यूज़ आप देखिए कि जैसे कि डेडलाइन इसको हाई कोर्ट ने दिया हुआ था कि भाई आप लोग क्या करिए कि तीस दिनों के भीतर आप पूरे मेंबर को भर लीजिए, क्योंकि दस मेंबर में एक भी मेंबर अभी आयोग में नहीं है। तो देखिए मैं साफ-साफ कहूँगा कि जब तक मेंबर नहीं आएंगे कोई भी कार्य नहीं पूरा होने वाला है। डेडलाइन पर खड़े नहीं उतरे और फंसी है चार हज़ार आठ सौ पंचानवे पदों पर भर्ती, क्योंकि अभी जो आयोग चल रहा है केवल चेयरमैन और सचिव से चल रहा है। तो अभी ये मीटिंग्स में यही फैसला लिया जा रहा है कि जब मेंबर नहीं होंगे तो कैसे एग्जाम डेट को दिया जाएगा। तो एक कहीं ना कहीं ना या कोई किसी गलती नहीं इसमें, सीधे सीधे सरकार जब चाहेगी तभी मेंबरों की नियुक्ति करेगी। अगर हम इसकी एग्ज़ाम डेट पे बात कर लें एक तार्किक आधार पे कि UP_TGT_TGT के कब तक एग्ज़ाम होंगे, तो एग्ज़ाम डेट में देखिए क्या है कि इन्होंने कहा था कि साठ दिन पहले हम आपको एग्ज़ाम की डेट बताएंगे। तो अभी मान लीजिए अक्टूबर चल रहा है, हाफ एक बटा दो यानी आधा तो बीत ही गया आधा, तो यानी ये अगर नवंबर में मेंबर की नियुक्ति करते हैं तो दिसंबर में मीटिंग होती है, तो अगर ये डेट भी बताते हैं फेब या मार्च में, तो फेब या मार्च में बोर्ड के एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो आप मान के चलिए कि आपके जो एग्ज़ाम्स होंगे या तो बोर्ड एग्ज़ाम के पहले करा लिए जाएं, बोर्ड एग्ज़ाम के बाद। लेकिन माध्यमिक का रिकॉर्ड रहा है कि यह बहुत जल्दी एग्ज़ाम नहीं कराता है, तो आप मान के चलें एक कम से कम मई जून से पहले आपके एग्ज़ाम नहीं जाएंगे। अगर माध्यमिक बहुत फास्ट किया तभी बोर्ड के एग्ज़ाम के पहले, क्योंकि जब बोर्ड का एग्ज़ाम होगा तो सारे अधिकारी सारे माध्यमिक के सब बोर्ड के एग्ज़ाम में लग जाएंगे। तो मई और जून के लिए आप लोग प्रिपेयर रहें, क्योंकि आयोग की गति को देख के अभी तक की यही सूचना निकल के आ रही है। आपकी जो भी क्वेरीज हो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए, वहाँ पर रिप्लाई आपको दिया जाएगा। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।